1. हाल ही में भारतिय रिजर्व बैंक RBI ने किस योजना की गोशना की है जो डिजिटल मुद्रा को बढ़ावा देने के लिए बनाई गई है Options 1. डिजिटल रुपया योजना 2. रुपेकार योजना 3. यूपी आई विकास योजना 2. इंडिया पेमिन्ट सिस्टम 2. कौन सा बैंक नवंबर 2024 में ग्रीन कार्बन क्रेडिट स्कीम पेश करने वाला भारतिय बैंक बंदया है Options A. HDFC Bank B. भारतिय स्टेट बैंक SBI C. Bank of Parodha D. ICICI Bank 3. सितंबर 2024 में भारत ने विदेशी मुद्रा भंदार का नया उचितम रिकॉर्ड कितने अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुँचाया A. 650.12 B. 670.88 C. 683.99 D. 700.45 C. 683.99 4. विश्व बैंक ने हाल ही में किस भारतिय राज्य को जल संरक्षन परियोजना के लिए 300 डॉलर मिलियन का रिन प्रदान किया Options A. उत्तर प्रदेश B. महाराष्टरा C. तमिलनाडू D. राजस्थान 5. किस भारतिय बैंक ने अंतर राष्ट्रिय व्यापारिक दिजिटल लेंदेन को बढ़ावा देने के लिए Digital Trade Platform लॉंच किया है Options A. कोटक महिंद्रा बैंक D. यस बैंक C. पंजाब नेशनल बैंक D. एक्सिस बैंक 6. ICICI बैंक ने किस फिंटेक कंपणी के साथ साजेदारी की है ताकि वित्तिय समावेशन को बढ़ावा दिया जा सके Options A. फोन पे B. पेटी एम C. क्रेड D. गूगल पे 7. किस राज्य ने शहरी शासन सूचकान Urban Governance Index में सर्वोचस्थान प्राप्त किया है Options A. उरिसा B. महाराष्ट्रा C. केरल D. करनाटका उत्तर C. केरल 8. नवंबर 2024 में कौन सी नई योजना ने भारतिय ग्रामीन शेत्रों में लभू उध्योगों को सशक्ति करने का लक्षे रखा है Options A. ग्रामीन उध्योग सशक्तिकरन B. सूक्षम वितपहल C. आत्मिर्भर भारत अभियान D. प्रोजेक्ट विकास उत्तर B. सूक्षम वितपहल 9. भारतिय रिजल्ट बैंक ने किस उद्देश्य से हाल ही में एक डिजिटल करंसी पाइलेट परियोजना शुरू की है Options 10. इंफ्रस्ट्रक्चर वित्तियकरन को प्रोजसाहित करने के लिए किस प्रमुप बैंक ने हाल ही में पाँच बिलियोन डॉलर का निवेशकार्यकरम भोशित किया है Options A. Yes Bank B. IDFC First Bank C. ICICI Bank D. HDFC Bank Uttar D. HDFC Bank